हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका। आज हम लोग हो जनजाति के बारे में विस्तार से जानेंगे। चलिए देखते हैं। हो जनजाति, यह जनजाति झारखंड की चौथी चौथी सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति है। क्या है? झारखंड की चौथी बड़ी जनसंख्या वाली जनजाति हो है। ठीक है, यह जनजाति प्रोटो एस्ट्रोलाइड समूह से संबंध रखती है ना। यह जनजाति का संबंध प्रोटो एस्ट्रोलाइड समूह से है, प्रजाति से है। ठीक है ना। इस इनका प्रजाति क्या है, कौन सा संबंध का पर, ये प्रजाति है? प्रोटो एस्ट्रोलाइड समूह के अंतर्गत ये प्रजाति ना को क्लासिफाइड किया गया है। ठीक है, इनका ये हो जनजाति का संकेंद्रण सबसे ज़्यादा कोल्हान प्रमंडल में है। ठीक है, और इनका जो गोत्र है अस्सी से अधिक गोत्र है ना। हो जनजाति का गोत्र अस्सी से लगभग अस्सी से अधिक गोत्र में विभक्त किया गया है, जिनमें ना जिसमें देखेंगे हम लोग इम्पोर्टेंट बारला, बारला गोत्र, ठीक है, बोदरा गोत्र, और क्या है, बाल मुचू गोत्र, अंगारिया गोत्र, हेम्ब्रिम गोत्र, चाम्पिया गोत्र और तामसोय, ठीक है, तामसोय गोत्र। इतना गोत्र ना ये सब प्रमुख है। और भी है तो हम लोग देख चुके हैं कि कितना है, एट्टी है, तो एट्टी तो हम लोग कर नहीं पाएंगे ना, तो यहाँ पे जो जो इम्पोर्टेंट है वही लिखा हुआ है। ठीक है, फिर हम लोग देखते हैं हो, ठीक है, हो जो समाज है, हो समाज में, हो समाज पूर्व में क्या था, मातृ सत्तात्मक था। ठीक ना, ये इम्पोर्टेंट पॉइंट है। हो पूर्व में, हो जो थे, ठीक है, पूर्व में क्या थे, मातृ सत्तात्मक थे, लेकिन अब क्या हो गए हैं, पितृ सत्तात्मक हो गए हैं। ठीक है, तो ये याद रखिएगा कि वो पूर्व में मातृ सत्तात्मक थे और अब पितृ सत्तात्मक हो गए हैं। ठीक है, अब यहाँ पे देखेंगे हो में भी ना स सगोत्रीय मतलब अपने गोत्र में विवाह निषिद्ध है। जैसा कि सारे अभी हम लोग क्या क्या देख चुके हैं, संथाल जनजाति के बारे में पढ़ चुके हैं, मुंडा जनजाति के बारे में पढ़ चुके हैं, उरांव जनजाति के बारे में पढ़ चुके हैं। तो सगोत्रीय विवाह उसमें भी निषिद्ध है, निषिद्ध किया गया है, वर्जित किया गया है, अब इसमें भी निषिद्ध है। इस जनजाति में, इस जनजाति में मतलब हो जनजाति में ममेरे भाई तथा बहन से, ममेरे भाई और बहन, ममेरे जो भाई बहन है ना, उनसे शादी होती है, मतलब मेन प्राथमिकता दी जाती है ना। अगर ममेरा भाई अपने ममेरी बहन मतलब से शादी, मतलब ममेरा भाई या बहन शादी करने को तैयार है तो सबसे पहले उसी से शादी करवाई जाएगी, किसी और से नहीं। ठीक है, इस हो जाति, हो जनजाति में बहुविवाह प्रचलित है, मतलब एक से ज़्यादा शादी कर सकते हैं। ऐसे तो सारे जनजाति में कर सकते हैं, लेकिन उसमें विशिष्ट जब परिस्थिति होती थी तब की जाती थी, लेकिन इसमें विशेष परिस्थिति नहीं, मतलब इसमें प्रचलित ही है बहुत सारा सब विवाह करने का। अब यहाँ पे इस जनजाति को ना, मतलब आदि विवाह को श्रेष्ठ माना गया है। अब हो जनजाति में आदि विवाह को सर्वश्रेष्ठ माना गया है, ठीक है। उसके बाद अभी और हम लोग देखेंगे ना आ, कौन कौन सा विवाह है ना, दिकू आदि विवाह। कौन सा विवाह है? दिकू आदि विवाह। इस विवाह में क्या होता है? हिंदू प्रभाव, हिंदू प्रभाव तथा हिंदू बहुल गांवों में रह रहे परिवारों में प्रचलित ये इस प्रकार का जो विवाह है ना, दिकू विवाह जो है, दिकू आदि विवाह, ये हिंदू प्रभाव तथा हिंदू बहुल गांवों, ठीक है, में रह रहे परिवारों में प्रचलित है, ठीक है। अब हम लोग आगे देखते हैं कौन सा है, अं, अंडी, अंडी या ओपोर तीपी विवाह, अंडी या ओपोर तोपी तो तीपी विवाह, ठीक है। व, तो ये क्या होता है, वर द्वारा, इस विवाह में वर द्वारा कन्या का हरण करके विवाह किया जाता है, ठीक है। जो अंडी और ओप, ओपोर तीपी विवाह है, वर द्वारा कन्या का हरण करके विवाह किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, राजी खुशी विवाह। राजी खुशी विवाह वर कन्या की मर्जी से ना, वर और कन्या दोनों की मर्जी से ये शादी होती है, ठीक है। नाम है राजी खुशी विवाह। अब नेक्स्ट विवाह का क्या यहाँ पे प्रकार है ना, आदेर, ठीक है, आदेर विवाह। तो आदेर विवाह में क्या होता है, वधु द्वारा विवाह होने तक, जब तक शादी ना हो जाए, वधु द्वारा विवाह होने तक वर के यहाँ जबरदस्ती ना बलात् प्रवेश करके रहना, मतलब लड़की ही लड़के के घर में आके रहती है जब तक उसका शादी नहीं होता, मतलब शादी वहीं से संपन्न होता है, ठीक है, मतलब लड़का के घर से ही होता है, उसको हो में आदेर विवाह कहा जाता है, आदेर विवाह कहा जाता है, ठीक है। तो हो जनजाति का युवा, जो युवा गृह है ना, उसको क्या बोलते हैं, गीति आरा बोलते हैं, नहीं गोती आरा भी कहीं कहीं लिखा हुआ है, ठीक है, गोती आरा बोलते हैं ना। ग्राम प्रधान को क्या बोला जाता है, मुंडा बोला जाता है, ठीक है। मुंडा का सहायक कौन होता है, डाकुआ होता है। मुंडा का सहायक कौन होता है, डाकुआ होता है, ठीक है। सात से बारह गांवों का समूह क्या कहलाता है, पीर या परहा कहलाता है। सात से बारह गांव रहेगा तो पीर या परहा कहलाएगा, ठीक है। परहा का प्रधान को मानकी कहते हैं, पारहा के का जो प्रधान होता है ना उसको मानकी बोलते हैं। अब पारहा का नायिक जो प्रधान है ना, पारहा का नायिक प्रधान है उसको पीर पंच बोलते हैं। क्या बोलते हैं, पीर पंच, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, मुंडा मानकी प्रशासन। मुंडा मानकी प्रशासन हो जनजाति की लघु प्रजातंत्र की झलक देखने को मिलती है। मतलब मुंडा मानकी प्रशासन हो जनजाति में ना लघु प्रजातंत्र की झलक देखने को मिलती है, ठीक है। इनका प्रमुख पर्व कौन कौन सा है हम लोग अभी देखेंगे। प्रमुख पर्व माघे, बारहा ना, बाहा, डुमरी, होरो, जोमनाम, कोलोब इनका मुख्य पर्व है, ठीक है। अब भाषा के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। इनका भाषा हो ही है। इनका भाषा क्या है? वो है जो ऑस्ट्रिक परिवार की है। इस जनजाति के लोग गो की ना लोगों को मूछ और दाढ़ी नहीं होती है। इस जनजाति के लोग मतलब जो होर जनजाति के लोग हैं उनका मूछ और दाढ़ी नहीं होता है, ठीक है। इनका पेशा क्या है? तो इनका पेशा कृषि है, ठीक है। मद्यपान क्या है? मद्यपान, मद्यपान इनका प्रिय शौक है, मतलब मंदिरा पीना इनका प्रिय शौक है, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे कि इनका सर्वप्रमुख देवता कौन है। तो सर्वप्रमुख देवता का नाम है सिंह बोंगा, ठीक है। क्या नाम है? सिंह बोंगा। और आ, अभी और देखेंगे हम लोग, आ, क्या बोलते हैं उसको, पाहुई बोगा ना, ग्राम देवता को बोलते हैं, ठीक है। पाहुई बोगा ग्राम देवता को बोलते हैं। ओरी बोडोम पृथ्वी देवता को बोलते हैं। मारंग बुरु पहाड़ देवता को बोला जाता है। और नागे देवता को नाग देवता ही, नागे देवता नाग देवता को बोलते हैं। और दसावली बोंगा, ठीक है, वर्षा देवता है। धार्मिक अनुष्ठान कराने के लिए हो जनजाति में जो कराते हैं ना, धार्मिक अनुष्ठान कार्य जो करवाते हैं उन, उन्हें देवरी कहा जाता है, मतलब पुरोहित करवाते हैं, ठीक है। हो जनजाति भूत प्रेत जादू टोना में बहुत ज़्यादा विश्वास करते हैं, ठीक है। हो जनजाति के लोग शवों को जलाने और दफनाने दोनों आ, का काम, मतलब जलाते भी है और दफनाते भी हैं, दोनों प्रथाएं यहाँ पे चलती हैं, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे, चलिए एमसीक्यू पे आते हैं अब, ठीक ना, एमसीक्यू पे आते हैं। हो जनजाति, ठीक है, हो जनजाति की पारंपरिक जाति प्रणाली क्या है? क्वेश्चन फर्स्ट है, हो जनजाति की पारंपरिक जाति प्रणाली क्या है? तो हम लोग देखे थे पारंपरिक जाति प्रणाली है मुंडा मानकी प्रशासन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग। हो जनजाति के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? क्या है? कौन सा कथन असत्य है? तो हो समाज पूर्व में ना मातृसत्तात्मक था जो अब पितृसत्तात्मक हो गया है। तो हम लोग को असत्य देखना है, ये तो सही है ना। बी ऑप्शन क्या है? हो समाज पूर्व में पितृसत्तात्मक था जो अब मातृसत्तात्मक हो गया है। हाँ ये बिल्कुल सही है ना। नहीं नहीं नहीं, अब हम लोग गलत देखना है ना, तो ये तो गलत हो गया। फर्स्ट वाला तो हम लोग का सही, ऐसे सही है, लेकिन ऑप्शन हम लोग को बोला जा रहा है कि असत्य ढूंढिए, ठीक है। क्या ढूंढिए? असत्य। तो हमारा असत्य यही हो जाएगा ना, बी ऑप्शन असत्य हो जाएगा। हो समाज पूर्व में पितृसत्तात्मक था, ये तो बिल्कुल गलत है, ठीक है। पूर्व में क्या था? मातृसत्तात्मक था, बाद में पितृ हो गया था, तो हमारा बी ऑप्शन इस क्वेश्चन का हो जाएगा सही।
हो जनजाति में निम्न में से किस विवाह को सर्वश्रेष्ठ माना गया है? हो जनजाति में निम्न में से किस विवाह को सर्वश्रेष्ठ माना जाता है? ऑप्शन हमारा आदिर विवाह, आदि विवाह, ओपोर तीपी विवाह, राजी खुशी विवाह। तो हमारा आंसर हो जाएगा आदि विवाह, सबसे आदि विवाह का सबसे श्रेष्ठ माना गया है। अब क्वेश्चन नंबर फोर पे देखते हैं। हो जनजाति का सर्वाधिक संकेंद्रण झारखंड के किस प्रमंडल में है? तो ऑप्शन हमारा कोल्हान पलामू प्रमंडल, उत्तरी छोटा नागपुर, संताल। तो हमारा हो जाएगा ए ऑप्शन कोल्हान कोल्हान प्रमंडल, ठीक है। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर फाइव पे चलते हैं। हो जनजाति में विवाह के विभिन्न रूपों को उनकी विशेषताओं के साथ मिलान करना है, ठीक है। तो पहला क्या है? फर्स्ट है राजी खुशी विवाह। तो राजी खुशी विवाह किस में होगा? तो राजी खुशी विवाह वर वधु की इच्छा से विवाह जो होता है उसे राजी खुशी बोलते हैं, ठीक है, ये भी सही है। आदि विवाह वर द्वारा किसी परिचित के माध्यम से कन्या के घर स्वयं विवाह का प्रस्ताव ले जाना, मतलब ये आदि विवाह है, आदिकाल से चलते आ रहा है, ठीक है। थर्ड क्या है? ग में आदर विवाह। आदर विवाह में क्या होता है? वधु द्वारा वधु द्वारा वधु द्वारा हाँ, आदर विवाह में वधु द्वारा विवाह होने तक बलात् घर वर के घर रहना। अच्छा, तो ये वधु जो होती है ना, वर के घर जबरदस्ती रहती है, उसे आदर विवाह कहते हैं, ये सही है, ठीक है, ये भी सही है। तो घ में हमारा है ओपोर तिपी विवाह। ओपोर तिपी विवाह क्या है? वर द्वारा कन्या का हरण करके विवाह करना। तो चारों का चारों यहाँ पे तो मैच कराया हुआ है, मिलाया हुआ था, ठीक है, हम लोग कुछ करना ही नहीं था। चलिए, तो इसमें ऑप्शन ए ही सही होगा, ठीक ना। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। हो जनजाति की भाषा क्या है? हो जनजाति की भाषा हम लोग को यहाँ पे चूज करना है। हो जनजाति की भाषा कुडुक, हो, मुंडारी, नागपुरी, तो हम लोग देखे थे हो जनजाति की भाषा हो ही था। तो एमसीक्यू बस इतना ही था, ठीक ना। आज आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।